अस्तामेकोब दोस्तों कैसे हो दोस्तों मैं हो जुगनो आप देखने हो साथ जुगनो यूट्यूब चैनल दोस्तों आज की वीडियो में आप लोगों को बता हूंगा कि मैंने एक ना प्रिंटर लिया है L-31 EPSOM का ठीक है यह रेखें वन येर व्रेलिटी के साथ है दोस्तों ये 3 कम करता है प्रिंटिंग भी करता है अधिक हो गया ये 3 कम करता है पहले मेरे पास एक प्रिंटर पड़ा है यह देख लिए यह बड़ा ये L805 EPSOM का थीक है ये जस्ट फोटो के लिए यह 6 कलर के अंदर यह वह 4 कलर के अंदर है यह 6 color के अंदर इससे हम ना ज़स्ट फोटो जो ना प्रिंट कर सकते हैं अच्छी फोटो बनती है color भी यह निके fit रहते हैं फोटो कापी ज्यादा है इससे हम नहीं निकाल सकते हैं क्योंकि नुकसान होता है इस प्रिंटर का एक मेरे पास और पड़ा है यह वला प्रिंटर यह 21 और 32 है ठीक है इसके अंदर scanner भी है और copy print भी करता था लेकर आप यह खराब हो गया क्योंकि यह नार्मल है तो इसकी जग मशीन भी पड़ी है मशीन की मदल से जब हमारे पास copy थोड़ी है एक दो copy के लिए अगर को कस्टमर आपके पास आता है आप इतनी बड़ी machine को on करते है ठीक है और बिजली जो ना वह ज्यादा यूज होती है तो इसके लिए मैंने यह प्रिंटर चोज किया ठीक है अब मैं इसे open करता हूँ यह नियू लिया है अब लोगों को दिखाता हूँ मैं रिजर्स सीजर्स किदर के लिगी मैं इसे open करता हूँ और दिखाता हूँ आप लोगों के मुझे चपे में इसे कौन कौन सी चीजे मिली है ठीक है और इसका इस्तमाल भी मैं आपको दिखाता हूँ अब दोस्ता इसमें एक कॉपी मिली है और एक डिस्क मिली है इक अतिस दस्की जो इसके अंदर इसके ड्रावर है ठीक है यह बहुत ही अहाम डिस्क है ठीक है यह वाली और इसका यह अड़ाप्टर मिला है मुझे केबल है इसकी और क्या क्या चीज मिली है इसमें से इसमें से इसकी इसकी इंक मिली है मुझे और इजनल जो है ना यह वाली इसकी इसकी प्राइस है 29,500 कुछ रुपे के तीस हजार के अंदर आपको लगबग मार्कीट से मिल जाएगा तो सबसे पहले मैं इसे ना जड़ा पहले वाली अपने फ्रिल्टर को उप इखाता हूँ यहां से अब मैं ज़रा इसे यहां पर रखता हूँ एक बार एक मिनटे एक मिनटे एक में ज़रा इसकी मत्ती सब्सक्राइब बढ़िए कासितारी है इनपूर्ट के लिए यह केबल मैंने लगा दी यहां पर अन्पिया है एक यह केबल है हमारे पास यह भी हम इदर लगा देंगे कि अबूर्ट के लाओ यह है इनपूर्ट के लिए तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं इसके ड्राइवर करता हूं अपने पीसी के अंदर ठीक है उसके बाद इसे स्टार्ट करते हैं यह इसके डिस्क के ठीक है इसे मैंने अन कर दिया ठीक है अब जरा इसके ड्राइवर करना है इधर से डिस्क उठाता है जैसे यह डिस्क उठाली इसने यहां से हम अम रण करते हैं अए तो यह करते हैं इसे कि और यह आई करते हैं इसे और धुक्त हो गया एक दो मिनुट लगएगा जिक है तो हमना पहले अन हो गया है ठीक है अब हम कापी करके देखते हैं यहां पर रखते हैं ठीक है सिधर ओके और इधर से हम यहां इसके नदर पेज डालती है और यहां से कॉपी करेंगे दोस्तों यह एक दो तीन बटन है इसके यह मैंने स्टॉट कर दिया वह कॉपी हो रही है यह लो दोस्तों कोपी निगल गई है ठीक है हमारी और यह हमारे जोना जोना ड्रैवर वह भी तकरीबन बस इंस्टाल हो ही चुके हैं उसके बाद हम इससे प्रिंट वगारा निकाल सकते हैं रंगीन प्रिंट वगारा कर दोस्तों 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 बाएव बीडियोस्टोप पाफ तो जी दोस्तों यह में इसे रंगीन प्रिंट आप करने लगें ड्रावर इंस्टाल हो रहे हैं तकरीबवन हो गए है ठीक है यह प्रिंटर है 3110 ठीक है प्रोपृटीज एफ और ठीक है प्लैन पेपर क्यों पर हम फिल यह प्रिंट करेंगे स्टेंडर के उपर ही कर देंगे क्योंकि उदर मैंने जो पेपर डाला है इसके अंदर वह प्लान पेपर है ठीक है अब करते हैं अब देखते हैं इसे यह क्या करता है करते हैं अब दोस्तों यह रंगीन प्रिंच निकल रहा है हमारा अधे जाड़े यह दोस्तों यह पॿवरंट मिलिया और प्रिंच शक्राइब करको को तो यह printer भी है, copy भी है और scanning के लिए भी है दोस्तों इससे आप scan भी कर सकते हो documents को तो दोस्तों अगर आप कोई printer लेना चाहते हो अभी ठीक है तो मेरे अगर जो 24 के मतावक है ना तो वो आप यह printer ले ले 31-10 printer है ठीक है बहुत ही अच्छा नार्मल रेट केंदा है दोस्तों यह तीसाजार पाय का आप लोगों को मिल जाएगा औरिजिनल इंक के साथ है इसकी मज़ से दोस्तों आप प्रिंट भी कर सकते हो, scan भी कर सकते हो, copy भी कर सकते हो यह देखे, मैंने तस्वीर निका लिया, सरफ यह ना प्लैन पेपर के उपर मैंने निका लिया, आपके सामने कितना खुबसूरत रेजल्ट मिला है आम लोगों को अमीद करता हूँ, मेरी यह वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी थैंक्स फवाजिए, लाफियस्ट